आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम इस वीडियो में Bihar Board Class-6 के साइंस के चैप्टर 9, जिसमें आपको जंतुओं में गति के बारे में पढ़ना है, इस चैप्टर के जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं वो सभी को हल करेंगे। और यह हमारा वीडियो नंबर 9 है। इससे पहले मैंने चैप्टर 8 तक जो है पूरी तरह से कंप्लीट करा दिया है। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर वहां से वो सभी वीडियो को देख सकते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी उपयोगी रहेगा। तो चलते हैं प्रश्न के ऊपर। सबसे पहले आप देखेंगे प्रश्न 1 में आपको दिया हुआ है कि सत-, सही उत्तर चुनिए, मतलब कि आपका ऑब्जेक्टिव प्रश्न है। तो यहाँ पर कौन नंबर प्रश्न है कि शरीर का अंग जहाँ से मुड़ता है उसे क्या कहते हैं। शरीर का अंग जहाँ से मुड़ता है उसे क्या कहते हैं। ऑप्शन यहाँ देख ले, संधि, जोड़, ए एवं दोनों, मतलब 1 और 2 दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर जो होगा वो ऑप्शन आपका सी नंबर हो जाएगा, मतलब कि 3 नंबर हो जाएगा, ए एवं 2 दोनों। कहने का अर्थ है कि शरीर का अंग जो है जहाँ से मुड़ता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, संधि कहते हैं और जोड़ भी कहते हैं। यहाँ पर ख नंबर प्रश्न है, शरीर की अस्थियों का ढांचा कहलाता है। जो शरीर का जो स्ट्रक्चर होता है, जो अस्थियों का ढांचा होता है हड्डियों का, उसे हम लोग क्या कहते हैं। पहला ऑप्शन कंकाल तंत्र, पेशी तंत्र, पाचन तंत्र, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर जो होगा वो ऑप्शन आपका मतलब 1 नंबर हो जाएगा, कंकाल तंत्र कहते हैं शरीर की अस्थियों का ढांचा को। समझ गए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर है ग नंबर की ऊपरी जबड़े एवं खोपड़ी। देखिए खोपड़ी मतलब कि कपाल कहते हैं इसको, कि संधि है। तो देखिए चल संधि, अच-, अचल संधि, कब्जा संधि या धुराग संधि। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा, अच-, अचल संधि बोलते हैं। जो ऊपरी जबड़े होते हैं, जो खोपड़ी होता है, उसे जो है ऊपरी जो संधि होती है वो कौन सी होती है, अचल संधि होती है। घ नंबर प्रश्न है कि निम्न में से किस जीव की अस्थियां खोखली एवं मजबूत होती है, जैसे मनुष्य, पक्षी, मांसाहारी जानवर एवं मछली। तो देखिए निम्नलिखित में से जो है मांसाहारी जानवर की जो अस्थियां होती है वह खोखली होती है किंतु मजबूत होती है। समझ गए। तो इसका आंसर ऑप्शन 3 नंबर हो जाएगा। अगला ये लास्ट या ऑब्जेक्टिव प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा जीव मिट्टी खाता है, सांप, मछली, केंचुआ, छिपकली। तो मैं आपको बता दूं कि सांप, मछली और छिपकली यह तो जो है मिट्टी नहीं खाता है, आपका क्या हो जाएगा, केंचुआ हो जाएगा। समझ गए। तो इसका 3 आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। तो अब हम क्वेश्चन नंबर 2 के ऊपर चलते हैं, जिसमें आपको जो है रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है, खाली स्थान को भरना है। यहाँ पर पहले से ही ऑप्शन आपको इसमें दिए हुए हैं, जैसे यहाँ देखिए कब्जा संधि, फिर आपका जो है मांसपेशियों, गति और कंकाल तंत्र। तो ये सभी के बारे में आपने पढ़ा होगा चैप्टर, तो आपको मालूम होगा। तो यहाँ देखिए पहला यहाँ पर कौन नंबर प्रश्न है कि अस्थियों की संधियाँ शरीर की खाली स्थान करने में सहायता करती है। जो अस्थियों की संधियां होती है वह शरीर को क्या करने में सहायता करती है? गति करने में, मतलब मोशन, मूवमेंट करने में सहायता करती है। अगला ख नंबर प्रश्न है कि अस्थियां एवं उपस्थित, देखिए अस्थियां एवं उपास्थित संयुक्त रूप से शरीर का खाली स्थान बनाती है, क्या बनाती है? तो जो भी अस्थियां होती है या जो उपास्थित संयुक्त रूप से जो होता है शरीर का जो है कंकाल तंत्र जो है बनाती है। तो इसका देख लीजिएगा, भर लीजिएगा। अगला यहाँ ग नंबर प्रश्न है कि कोहिनी की अस्थियां खाली स्थान संधि द्वारा जुड़ी होती है। तो देखिए मैं आपको बता दूं, कोहिनी और जो आपका पैर होता है ना, उसके जो संधियां होती है वो किससे जुड़ी होती है? अस्थियां जो होती है किससे जुड़ी होती है? तो कब्जा संधि के द्वारा होती है। कब्जा संधि कहने का मतलब कि जो दरवाजे में आपने कब्जा देखा होगा, इस तरह के जो होते हैं मुड़ने वाले लगते हैं, वही होता है, समझ गए। तो इसका आंसर आप देख लेंगे। अगला देखिए यहाँ पर घ नंबर, तो यहाँ देखिए अगला जो आपका घ नंबर यहाँ पर है कि गति करते समय खाली स्थान के संकुचन से अस्थियाँ खींचती है। तो गति करते समय जो है मांसपेशियों के संकुचन से जो होता है अस्थियाँ खींचती है, तो इसका क्या हो जाएगा? मांसपेशियों। तो आप भर लेंगे इसे। अब हम क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ चलते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर तीन जो है यहाँ बोल रहा है कि निम्न कथनों के आगे सत्य और असत्य को इंगित कीजिए। यहाँ पर आपको दिए हुए हैं सेंटेंस, वाक्य दिए हैं, उसे बताना है कि क्या वो सही है क्या वो गलत है। यहाँ कौन नंबर देखिए कि सभी जंतुओं की गति एवं चल बिल्कुल जो है एक समान होती है। तो नहीं, जितने भी जंतु है क्या उसे गति जो उसका मोशन है क्या एक समान है? नहीं ना है, कोई तेजी दौड़ता है, कोई धीमी दौड़ता है, कोई धीरे चलता है, कोई तेजी चलता है, तो सबकी क्या है? अलग अलग है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? मतलब कि असत्य हो जाएगा। लिख लीजिएगा असत्य। आगे देखिए यहाँ पर ख नंबर देखिए, उपास्थित अस्थिया की अपेक्षा कठोर होती है। नहीं, कठोर नहीं होती है, तो ये क्या हो गया? असत्य हो गया। आगे बढ़ते हैं तो देखिए आगे यहाँ पर आपका है कि उंगलियों की अस्थिया में संधि नहीं होती है, ये असत्य है। उंगलियों की अस्थियाँ जो होती है उसमें संधि होती है, समझ गए, कब्ज वाली, कब्जा वाला होती है, याद रखिएगा। अगला यहाँ पर है कि अग्रभुजा में दो अस्थियाँ होती है, ये बात सत्य है कि अग्रभुजा जो है उसमें जो है आपके दो भुजाएं होती है, तो इसका क्या हो जाएगा? सत्य हो जाएगा। और नेक्स्ट आपका यहाँ पर अंग नंबर है कि तिलचट्टों में बाह्य कंकाल पाया जाता है, तो सही है, इस तिलचट्टों में जो क्या होता है कि बाह्य कंकाल पाया जाता है, बाहरी कंकाल, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सत्य हो जाएगा। अब हम क्वेश्चन नंबर जो है चार की तरफ बढ़ते हैं, जिसमें जो है आपको मैच द फॉलोइंग है, मतलब कॉलम ए और कॉलम दो को जो है मिलाना है। जैसे कि आप कॉलम ए कॉलम दो देख रहे हैं, यहाँ पर आपका पहला है कि ऊपरी जबड़ा, तो ऊपरी जबड़ा जो होगा एक अचल संधि होती है, समझ गए, तो ये कहाँ चल जाएगा? एक अचल संधि। अगला आपका है मछली, तो मछली जो होता है शरीर पर पक्ष होता है, शरीर पर पक्ष होता है, चाहे इसको हम लोग बोल सकते हैं कि इस मछली जो होता है शरीर जो है ये भी हो सकता है, इसका शरीर जो है धारा रेखीय होता है, समझ गए। अगला धारा रेखीय होता है, ये भी होगा और ये भी जो होगा ये नीचे यहाँ पर छूट गया है, देख लीजिएगा, ये भी होगा, समझ गए। अब हम बात कर ले पसलियों की, तो पसलियाँ क्या होती है कि हृदय की सुरक्षा करती है। जो भी पसलियाँ होती है ना वो हृदय की सुरक्षा करती है। घोंघा जो होता है इसका आपका हो जाएगा बहुत धीमी गति से चलता है, समझ गए, बहुत धीमी गति से घोंघा चलता है। और तिलचट्टा के बारे में जान सकते हैं कि हवा में वह उड़ सकता है, तो ये आप मिला लेंगे आसानी से, समझ गए मेरी बात को। आगे बढ़ते हैं। नंबर पाँच है कि निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। जैसे यहाँ पर कौन नंबर प्रश्न है कि कंदूक खलिका संधि क्या है। तो देखिए कंदूक खलिका संधि जो है एक प्रकार का जोड़ है जो कि कंधे की हड्डी और बाह की हड्डी को जो है जोड़ता है, उसी को हम लोग जो है कंदूक खलिका संधि कहते हैं। तो आप इसका आंसर लिख लेंगे कि कंधे की हड्डी और हाथ की हड्डी के जोड़ने को जो मतलब जोड़ होता है ना, उसी को हम लोग कंदूक खलिका संधि कहते हैं। अगला यहाँ पर है कि कपाल की अयस्तित्व कौन सी गति करती है। जो आपका कपाल का अयस्तित्व जो आपका गति जो करती है वो क्या करती है कि कपाल की केवल निचली जबड़ी की अस्थि में जो है गति करती है। मानव कपाल मतलब खोपड़ी का आशय उन अस्थियों से है जो सिर तथा चेहरे को आकृति प्रदान करती है। मानव कपाल अस्थियों से बना हुआ है, समझ गए, और ये जो है हमारी सुरक्षा करता है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए आपका जो है गौ नंबर प्रश्न है कि हमारी कोहनी पीछे की ओर क्यों नहीं मुड़ सकती। तो आपको ये मालूम होगा कि इसमें जो है हिंज संधि होता है, जो कि आपको एक कब्जे की तरह होता है, जो कि सिर्फ आगे की और पीछे की तरफ मुड़ सकता है, मतलब पीछे की ओर नहीं मुड़ सकता है, समझ गए। यहाँ देखिए मतलब ऊपर नीचे हो सकता है। यहाँ पर उत्तर देखिए कि हमारी कोहनी जो है पीछे की ओर नहीं मुड़ सकती है क्योंकि इसमें हिंज संधि होती है, जो कि केवल जो है आगे की ओर मुड़ता है, यहाँ पर पीछे नहीं होगा। यहाँ पर जो होगा ऊपर नीचे भी बोल सकते हैं, ऊपर और नीचे मुड़ सकता है, लेकिन जो है आपका पीछे नहीं मुड़ सकता है। जैसे कि दरवाजे के कब्जा, हिंज संधि जो है कोहनी और घुटने में पाई जाती है, समझ गए। सीधा सीधा आप आंसर देंगे कि हमारी कोहनी जो है पीछे की ओर नहीं मुड़ सकती है क्योंकि इसमें हिंज संधि जो है पाई जाती है, जो कि सिर्फ आगे की तरफ मुड़ती है। बस आगे बढ़ते हैं। तो अब लास्ट प्रश्न यह देख लीजिए कि यहाँ पर घ नंबर है कि हमारे शरीर में पाए जाने वाले उपास्थित के उदाहरण लिखिए। तो देखिए कान का हिस्सा जो है हमारे शरीर में पाए जाने वाले उपास्थित का उदाहरण है, तो इसका आंसर आप लिख सकते हैं। तो आशा करता हूं कि आपको ये चैप्टर पसंद आया होगा। तो आप चैप्टर को जो है अच्छे से लिखेंगे, पढ़ेंगे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।